Hi, I am Dr Kaurabhi Zade और आज हम ब्रेन स्ट्रोक और उसका होने वाला एडवांस ट्रीटमेंट के बारे में समझेंगे। हार्ट अटैक हर किसी को पता होता है। हार्ट अटैक आया तो हर कोई हॉस्पिटल के तरफ भागता है, क्योंकि हर किसी को समझता है कि हार्ट अटैक यानी ब्लड की वेसल जो हार्ट को सप्लाई कर रही है उसमें ब्लड फ्लो कम हो गया और उस वजह से हार्ट में पेन हो रहा है और उस वजह से जान का धोखा होता है। पर आपको पता है ब्रेन स्ट्रोक में भी ऐसा ही कुछ होता है। ब्रेन में सप्लाई करने वाली ब्लड वेसल में जब फ्लो रुक जाता है तो ब्रेन फंक्शनिंग करना बंद हो जाता है और इसको बोलते हैं ब्रेन स्ट्रोक। अब हम अगर ब्रेन स्ट्रोक को और डिटेल में समझने की कोशिश करें तो ये दो तरीके के होते हैं। एक होता है जब ब्लड सप्लाई पूरी तरह बंद हो जाए तो, और दूसरा होता है जब उसमें ब्लीडिंग हो जाए तो। ब्रेन का ब्लड सप्लाई बंद हो जाता है तो हर सेकेंड जो बोला जाता है मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स डाई, और इस ब्लड सप्लाई को हम जितने जल्दी खोल देंगे उतनी ही फास्ट रिकवरी होती है। सो, अब हम इसमें डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं कि इसको खोला कैसे जाता है। जब छोटी ब्लड वेसल में ब्लॉक होता है तो एक इंजेक्शन दिया जाता है जिसको बोलते हैं आईवी थ्रोम्बोलाइसिस। ये क्लॉट बस्टर इंजेक्शन होता है जिससे जल्दी से जल्दी ब्लड सप्लाई ओपन होता है और ब्रेन का फंक्शनिंग शुरू हो जाता है। पर जब ये क्लॉट बड़ी ब्लड वेसल में जाके रुकता है तो इसे इसको थ्रोम्बेक्टॉमी द्वारा निकाला जाता है, यानी एक छोटे से कैथेटर से हम ब्रेन के अंदर जाते हैं और वो क्लॉट को निकाला जाता है। सो, सबसे इम्पोर्टेंट जब स्ट्रोक होता है तो सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है कि आप जल्दी से जल्दी आपके घर के पास वाले स्ट्रोक रेडी हॉस्पिटल में जाइए, जिससे आपके स्पेशलिस्ट वो ब्लॉक्ड ब्लड वेसल को खोलेंगे और ब्रेन का सप्लाई जल्दी से जल्दी शुरू होगा। सो, स्ट्रोक के सिम्टम्स क्या होते हैं? अचानक हाथ पैर में वीकनेस आना, मुंह का टेढ़ा होना, चक्कर आके गिरना, सीवियर हेडेक होना या आंखों के सामने ब्लाइंडनेस होना। सो, अगर आपके आसपास किसी को ये सिम्टम्स है तो उसको इमीडिएटली आपके जो नियरेस्ट स्ट्रोक रेडी हॉस्पिटल है वहाँ पर लेकर जाइए और जो भी अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट है वो अर्जेंट में करना ज़रूरी है, क्योंकि जितने जल्दी ब्रेन का ब्लड सप्लाई खुलेगा उतनी ही फास्ट रिकवरी होती है और डैमेज कम से कम होता है। Thank you.